नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने Quarter4 Result की सीरीज चल रही है, तो उसके अंदर Eikolifesciencesltd का Quarter4 का रिजल्ट आज ही आया। आज अब 22 अप्रैल रात के 11:30 बज रहे हैं, मार्केट बंद है, कल भी बंद रहेगा, वीकली ऑफ है। मंडे जब भी मार्केट होगा तो इस शेयर के अंदर थोड़ा सा अप डाउन देखने को मिलेगा, बट शेयर के अंदर तेजी भी देखने को मिलेगी एक टाइम आने के बाद। तो पहले मैं आपको कंपनी का ओवरव्यू दे देता हूँ, फिर उसके बाद आगे का trading सेशन कैसे रहना उनका ओवरव्यू करेंगे और रिजल्ट का ओवरव्यू करेंगे। मगर उससे पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो Eikolifescienceltd कंपनी के नाम से ही समझ आ रहा है कंपनी किस सेगमेंट है। बेसिकली कंपनी Chemical सेगमेंट की कंपनी है, Chemical मैन्युफैक्चर करती कंपनी। तो Chemical, अ, फार्मास्यूटिकल्स के लिए एग्रो केमिकल्स, अमरो, आर्मो, ठीक है ना, speciality chemical product offering compress of organic chemicals भी ये लोग इंटीग्रेट इन और इनऑर्गेनिक केमिकल्स, तो इसके लिए ये लोग कंपनी काम करते हैं। बेसिकली कंपनी का, कंपनी का काम है मैन्युफैक्चर केमिकल्स। और जो आज ये रिजल्ट की सीरीज चले सारे Chemical सेगमेंट शेयरों के अंदर है, सबके अंदर न्यूज़ तो देखने को मिली है, बट न्यूज़ के साथ साथ एक चीज़ समझ आई है कि सारी कंपनियों की परफॉर्मेंस अंडर वैल्यूड रही है, यानी कंपनियों की परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं रही है जैसे Quarter3 result के अंदर रही थी। Quarter4 के रिजल्ट सारी जितनी भी Chemical सेगमेंट की कंपनियों शेयर आ रहे हैं और जो हम ये फोर्थ शेयर भी कवर कर रहे हैं तो ये भी सेम यही इंडिकेशन दे रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, कैसा रहा इसका Quarter4 का रिजल्ट Eikolifescienceltd। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए आज के दिन इसका Quarter4 का रिजल्ट आया है, ओनली bse रजिस्टर्ड कंपनी है, तो इसी, इसमें किसी तरह कोई डिविडेंड डील देखने को नहीं मिली है। तो इनकी अर्निंग्स लैक्स के अंदर आई है, आप देख सकते हैं इनकी अर्निंग्स लैक्स के अंदर है। तो हम इसका थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके चलिए हम चलते हैं स्कैनर की साइड पे, वहाँ से समझते हैं इसका Quarter4 का रिजल्ट। तो देखिए Eikolifescienceltd कंपनी का मार्केट कैप है अड़तीस पॉइंट सिक्स करोड़ रुपए का, stock पी इसका चौवन पॉइंट तीन का, stock आर ओ सी इसका चल रहा सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट का, बुक वैल्यू इसकी सात रुपये चौवालीस पैसे की है, रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका ग्यारह पॉइंट पचपन, ग्यारह, ग्यारह पॉइंट पाँच परसेंट का है। डिविडेंड कंपनी नहीं देती, फेस वैल्यू इसका दस रुपये का है। कंपनी के अंदर एक चीज़ पॉजिटिव साइन है, कंपनी का कर्जा दिन देने के दिन है वो छिहत्तर से घट के अड़तालीस डेज पे आ चुकी है। अब देखिए इसका Quarter4 अगर मार्च 2022 इस क्वार्टर में इनकी सेल हुई है टू पॉइंट उनतीस करोड़, फाइव पॉइंट उनतीस करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट इनका जीरो पॉइंट पच्चीस का हुआ है। नेट प्रॉफिट की बात करें जीरो पॉइंट पंद्रह हुआ है। अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे जीरो पॉइंट अट्ठारह हुआ है। लास्ट क्वार्टर से कंपेयर लास्ट क्वार्टर सेल थी जीरो पॉइंट अट्ठा, पाँच पॉइंट अट्ठावन और बढ़ के हुई है पाँच पॉइंट उनतीस हुई है। तो सेल घट के पाँच पॉइंट उनतीस से सेल में थोड़ी बहुत घटत देखने को मिली हमारे को तीन परसेंट की क्वार्टर क्वार्टर वाई। हमारे ऑपरेशन प्रॉफिट की बात करें तो लास्ट क्वार्टर ऑपरेशन प्रॉफिट था जीरो पॉइंट पाँच वो बढ़ के हुआ जीरो पॉइंट पच्चीस हुआ। नेट प्रॉफिट हमारा माइनस में जीरो पॉइंट जीरो सिक्स था, वो घट पॉजिटिव में जीरो पॉइंट पंद्रह हुआ, यानी पंद्रह लाख हुआ है। और अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे तो इस लास्ट क्वार्टर में अर्निंग पर, पर शेयर जीरो माइनस में जीरो पॉइंट जीरो सात था, वो बढ़ के पॉजिटिव में जीरो पॉइंट अट्ठारह हुआ। तो मुनाफा तो अच्छा खासा देखने को मिला हमें। मुनाफा के साथ साथ कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है उसमें भी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली है। कहाँ ये जीरो पॉइंट माइनस में जीरो पॉइंट जीरो सेवन था, वो बढ़ के पॉजिटिव में जीरो पॉइंट अट्ठारह हुआ है। अब ईयर ईयर वाइज कंपेरिजन के अंदर लास्ट ईयर सेल थी छः पॉइंट चौदह, वो घट के पाँच पॉइंट उनतीस हुई है। ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा जीरो पॉइंट बयालीस से घट के जीरो पॉइंट पच्चीस हुआ है। नेट प्रॉफिट हमारा जीरो पॉइंट पैंतीस से घट के जीरो पॉइंट पंद्रह हुआ है। अर्निंग पर, पर शेयर जीरो पॉइंट बानवे से घट के जीरो पॉइंट अट्ठारह हुआ है। तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज तो थोड़ी बहुत बढ़त देखने को मिली है, सेल में कमी है, but year year wise sale में भी कमी है और हमारा operation profit, net profit, earning per share के अंदर भी कमी है। तो रिजल्ट तो मिला जुला है, ज़्यादा ख़राब नहीं है, बट रिजल्ट ख़राब है ये, ठीक है। अनुमान से कम आया है, जो अनुमान लगाया जा रहा था इसके लिए वो अनुमान कम आया है। अब इसके अंदर एक पॉजिटिव चीज़ और देखने को मिली है, इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो प्रमोटर ने इस क्वार्टर में अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, अब दरअसल zero point ten point fifty nine करी है। लास्ट क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग नाइन पॉइंट एटी टू थी, वो बढ़ के टेन पॉइंट फिफ्टी नाइन हुई है। पब्लिक की होल्डिंग अब हो चुकी है eighty nine point forty one percent. तो ये भी बहुत बड़ी इंडिकेशन देखने को मिल रहा है कि प्रमोटर अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। देखिए कंपनी का शेयर तो अंडर परफॉर्मेंस कर ही रहा है क्योंकि कंपनी पर कर्जा है। साथ ही साथ अब मेरा मानना है, देखिए रिजल्ट तो जिसका आया था, देखिए आज के दिन इसका trading सेशन कैसा रहा वो समझते हैं अब। तो ये देखिए आज जीरो पॉइंट तिरानवे परसेंट गिरावट के साथ बंद हुआ आज की डेट में। तो आज ये ओपन होता है उनचास रुपये पे, हाई मारा उनचास का, लो मारा इसने पैंतालीस रुपये पचानवे पैसा, फिफ्टी टू आई इसका एक सौ दस रुपये, फिफ्टी टू लो इसका तिरालीस रुपये, यानी कि अपने फिफ्टी टू लो के आसपास जा रहा है शेयर अब, ठीक है। चलिए चार्ट पे चलते देखते हैं। तो चार्ट पे एक रैली देखने को मिली है, अपने फिफ्टी टू हाई के बाद से शेयर अच्छी खासी गिरावट दिखा रहा है और काफ़ी गिरावट दिखा चुका है शेयर और काफ़ी टाइम से गिरावट की ट्रेंड की तरफ चल रहा है। देखिए रिजल्ट का भी मिला जुला रिजल्ट काफ़ी अच्छा नहीं है, जैसा हमने उम्मीद लगाई थी वैसा रिजल्ट नहीं है, रिजल्ट ख़राब ही मानेंगे इसको। तो अभी तक अगर आपके पास हो तो निकल जाइए, इसमें फ्रेश बाइंग आपको बिल्कुल नहीं करना है। ये चार्ट पैटर्न देखिए, शेयर एक तरफ ही जाके गिरा हुआ है, एक तरह से पूरा गिर चुका है शेयर, अपने फिफ्टी टू लो के आसपास जा चुका है शेयर और जल्दी अपना तीस रुपये का लेवल भी दिखाएगा, क्योंकि जिस तरह से पैटर्न बना हुआ डाउनफॉल का वो पैटर्न चलता आ रहा है और शेयर एक टेरिटरी के अंदर फंसा हुआ है काफ़ी टाइम से। तो मेरे मेरे मानने से तो इस शेयर को अवॉइड करिए, बिल्कुल भी इसमें इन्वेस्ट नहीं करना। रिजल्ट ऊपर नीचे ज़रूर है बट मौका नहीं है इसमें बाइंग करने का, ठीक है ना। आपको इसमें से अवॉइड रखना है, इसमें बिल्कुल बाइंग नहीं करना है। तो इस शेयर को तो बेसिकली अवॉइड करिए कि ये डाउनफॉल की तरफ एक ट्रेड कर रहा है, इसका पैटर्न पूरा डाउनफॉल की तरफ है। इसमें अभी भी अप मूविंग अप मूव के कोई भी इंडिकेशन नहीं देखने को मिला, कोई सपोर्ट ऐसा नहीं है जहाँ से ये रीबाउंड कर जाए, तो इसको तो अवॉइड करिए। और अपने पोर्टफोलियो में अगर अच्छे खासे घाटे में तो होल्ड करना है होल्ड करिए, बाकी फ्रेश एंट्री बिल्कुल नहीं, छोटे मोटे घाटे में निकलने की कोशिश करिए। थोड़ा बहुत अप डाउन होगा शेयर, फिर भी ये गिरावट की तरफ ट्रेड कर रहा है। अच्छा रिजल्ट कैसा भी है, इसमें डाउनफॉल गिरावट के और भी हैं, ये तीस रुपये तक के टारगेट भी आपको जल्दी दिखा सकता है। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.